Hello guys, welcome back to my channel Meri Maa Sherawali. तो कैसे हैं आप सब? माता रानी की कृपा से और दोस्तों गुरुओं की कृपा से आप सभी ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। जय माता दी, सत श्री अकाल। सो आज की वीडियो है चैत्र नवरात्रों से रिलेटेड। Chaitra Navratri 2024 में कब पड़ रही है, क्या जो शुभ मुहूर्त है घट स्थापना के, Kalash sthapna के शुभ मुहूर्त क्या है, और दुर्गा अष्टमी दुर्गा नवमी कब पड़ रही है, Kanya pujan कब करें, ये सब कुछ मैं आपको आज इस वीडियो में बताऊंगा। और इस बार जो नक्षत्र, जो सिद्धि योग बन रहे हैं वो सब कब पड़ रहे हैं, मतलब क्या कौन से नक्षत्र में और कौन से योग बन रहे हैं, ये सब कुछ मैं आपको आज इस बार इस वीडियो में बताऊंगा। सो, सबसे पहले नवरात्रों की बहुत सारी शुभकामनाएं हैं एडवांस में ही, उस दिन भी दूंगा, अभी भी दे रहा हूँ, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा पर्व होता है माता रानी के भक्तों के लिए। मतलब बहुत ही अच्छे पल होते हैं, नौ दिन ऐसे स्वर्ग में चले गए। ये बहुत ही सुंदर माँ भवन से अपने सबके घर में विराजमान होती, भवन से आकर कैलाश छोड़कर सभी बच्चों के घर में आती है माँ। सो नवरात्र कहते हैं कि चैत्र नवरा चैत्र महीने से ही, चैत्र के महीने से जो है नए साल की शुरुआत हो जाती है धार्मिक मान्यताओं के अनुसार, ठीक है। और यही जो हिंदू कैलेंडर में भी ये मानते हैं और नानकशाही कैलेंडर में भी यही मानते हैं कि चैत्र महीने से जो है नए साल की शुरुआत होती है। और इंग्लिश कैलेंडर के अनुसार जो है जनवरी से स्टार्ट होता है। सो धार्मिक की तौर से देखें तो चैत्र के महीने से जो है नया साल माना जाता है, ठीक है जी। और इसी में जो है Chaitra Navratri आती है। तो इस बार Chaitra Navratri 2024 में 9 अप्रैल दिन मंगलवार से शुरू हो रही है, यानी 9 अप्रैल दिन मंगलवार को पहला नवरात्र है। और प्रतिपदा तिथि जो है 8 अप्रैल रात्रि ग्यारह बजकर पचास पी एम से लेकर अगले दिन 9 अप्रैल रात को आठ बजकर तीस मिनट तक जो है प्रतिपदा तिथि रहेगी, ठीक है जी। यानी 8 अप्रैल को रात को 11:50 पी एम से लेकर अगले दिन 9 अप्रैल दिन मंगलवार को रात के समय साढ़े आठ बजे तक 8:30 पी एम तक रहेगी प्रतिपदा तिथि, ठीक है जी। अब हम जान लेते हैं घट स्थापना के मुहूर्त के बारे में। सो घट स्थापना का बहुत महत्व होता है पूजा में, माता रानी की पूजा में, नवरात्रों की पूजा में जो है घट स्थापना का बहुत महत्व होता है। तो इस बार जो घट स्थापना का मुहूर्त सुबह का जो है वो है 5:41 ए एम से लेकर 9:53 ए एम तक। ये सुबह का प्रातःकाल मुहूर्त है। इस मुहूर्त में घट स्थापना कर, कर ली जाए तो बहुत अच्छा रहेगा।
कहाँ से शुरू है? Five forty one A M से, यानी पाँच बजकर इकतालीस ए एम से
nine fifty three A M तक। सो ये सुबह का मुहूर्त है। उसके बाद अगर आप इस मुहूर्त में पूजा नहीं कर पा रहे हैं, कल स्थापना नहीं कर पा रहे हैं किसी कारण से, तो आप इसके अलावा दूसरा मुहूर्त होता है अभिजीत मुहूर्त, जो मतलब थोड़े से दोपहर के समय पड़ता है। तो इस दिन जो है अभिजीत मुहूर्त है वो इलेवन थर्टी से लेकर ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव तक जो है रहेगा हमारा अभिजीत मुहूर्त। सो इस मुहूर्त में आप जो है कलश स्थापना कर सकते हैं, प्रातःकाल के मुहूर्त में भी कर सकते हैं, अभिजीत मुहूर्त में भी कर सकते हैं। आपको जैसे अच्छा लगे कीजिए, भाव से माँ को भजिए। माँ माँ है, सबकी माँ है, देवी नहीं है, वो माँ है। माँ मान के पूजा कीजिए, उनकी मतलब भाव से पूजा कीजिए, तो माँ सिर्फ भाव देखती है, कुछ और नहीं देखती। उसके बाद इस बार दुर्गा अष्टमी, दुर्गा नवमी और कन्या पूजन दशमी तिथि कब है? सो दुर्गा अष्टमी 16 अप्रैल दिन मंगलवार को पड़ रही है। दुर्गा नवमी, रामनवमी, सॉरी रामनवमी जो है <coughs> रामनवमी 17 अप्रैल दिन बुधवार को पड़ रही है। और दशमी तिथि 18 अप्रैल दिन गुरुवार बृहस्पतिवार को पड़ रही है। इस प्रकार से ये। और कन्या पूजन कब करना है? कन्या पूजन आप अष्टमी पे भी कर सकते हैं और रामनवमी पे भी कर सकते हैं। हमारे यहाँ अष्टमी पे किया जाता है, आपके जैसे जहाँ की इस वक्त मतलब अष्टमी पे किया जाता है तो अष्टमी कीजिए, नवमी में किया जाता है तो नवमी में कीजिए, जैसे आपकी रीत चलती आ रही है उसके हिसाब से ही आप कीजिए। और इस दिन जो शुभ संयोग बन रहे हैं वो है सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है, अमृत सिद्धि योग बन रहा है और रेवती नक्षत्र बन रहा है। इस काल में पूजा करना बहुत शुभ माना जाता है। तो सच्चे दिल से
माता रानी की पूजा कीजिए तो माँ जरूर प्रसन्न होएगी और सबके घर आएगी, सबको आशीर्वाद देकर भी जाएंगी। ठीक है जी। तो इसी प्रकार से आपको इसी मुहूर्त में पूजा करनी है। अगर आपको और कोई वीडियो चाहिए कमेंट्स में ज़रूर बताएगा। Okay guys, bye, take care, जय माता दी। और नेक्स्ट वीडियो जल्दी ही आ जाएगी पोशाक के ऊपर। Bye guys.